देखिए, कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाने के बदले अपने खामियों को देखे। किस चीज का? आज तक परिवार से बाहर आरजेडी नहीं निकला है। ओवैसी जी के मुंह से तो केवल जहर निकलता है कि अगर मीट खाते हो तो खाओ, लेकिन अपने धर्म के अनुसार खाओ, झटका खाओ। देखिए, कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाने के बदले अपने खामियों को देखे और कानून के साथ चलने का काम करे, दूसरों पर आरोप न लगाए, अपनी गलतियों को। तेजस्वी जी की यात्रा पर क्या बोलना, तेजस्वी अपनी यात्रा करें, हर राजनीतिक दल को यात्रा करने का अधिकार है, लेकिन किस चीज का जनादेश मांग रहे हैं, किस तरह का जनादेश यात्रा है? माँ बाप और परिवार की पार्टी का जनादेश मांग रहे हैं लोगों से कि इस लोकतंत्र में राजतंत्र लाना चाहते हैं। पिताजी जेल गए तो माताजी मुख्यमंत्री बनी, अब वो अपने उप मुख्यमंत्री से हटे तो एक हाउस के लीडर माताजी राबड़ी देवी, दूसरे के तेजस्वी यादव। इसी के लिए जनादेश मांगने चले हैं क्या?
तीन मार्च को महागठबंधन की बड़ी रैली पटना में हो रही है।
ये कोई रैली करें, रैली करने में कौन मना करेगा, उससे क्या लेना देना है। लेकिन मैं तो ये पूछ रहा हूं, कोई इसका जवाब दे कि जनादेश किस चीज का? आज तक परिवार से बाहर आरजेडी नहीं निकला है। क्या विपक्ष में कोई दूसरा नहीं था जिसको वो नेता विधान परिषद में बना सकते थे? न विधान परिषद में किसी को बनने देंगे और न विधानसभा में पिताजी बनने दिया, न पुत्र जी बनने दे रहे हैं। यही जनादेश अगर मांगना चाहते हैं तो बिहार की जनता कभी जीवन में इनको जनादेश नहीं देगी।
अखिलेश और Rahul Gandhi का जो अलायंस हो गया है उसको फिर क्या कहेंगे?
क्या अलायंस हो गया? अलायंस हो जाए, अलायंस से कहीं वोट मिलता है? वोट तो जनता के पास है। अखिलेश जी का अलायंस Rahul Gandhi से हो जाए, जनता जिसे वोट देगी, या जनता ने नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में मान लिया है, इसलिए अखिलेश जी राहुल जी का जनादेश या यात्रा निकले या तेजस्वी राहुल का निकले, इस पर कोई अंतर नहीं पड़ने वाला।
अबू धाबी में प्रधानमंत्री जब गए तो वहाँ के राष्ट्रपति को गले लाया लगाया तो ओवैसी जी का बयान आया, काश मुझे भी गले लगा लेते कभी, ऐसा तो हुआ नहीं।
ओवैसी को ओवैसी जी को गले लगा लेने के लिए ओवैसी जी के मुंह से तो केवल जहर निकलता है। अबू धाबी के प्रेसिडेंट तो भारत को सम्मान दे रहे हैं, तो सम्मान ये तो भारत को तोड़ने की साजिश रचते हैं। इसलिए ओवैसी जी आज देश में भारतीय जनता पार्टी ने अब्दुल कलाम आज़ाद को गले लगाया और देश का प्रधान राष्ट्रपति बनाने का काम किया। आज जब भी होता है हम गले लगाते ही हैं, लगाते रहेंगे और ऐसे लोग गालियां देते हैं, देते रहेंगे।
एक दादा आपका ट्वीट आया है झटका मीट को लेकर, काफी सियासी भौचाल मचा हुआ है आपके ट्वीट से।
इसमें भूचाल क्यों मचा हुआ है? मैं अगर अपने धर्म का प्रचार करता हूं, कहां आप कोई मुसलमान अपने धर्म का प्रचार करते हैं तो उस पर तो भूचाल नहीं आता। ओवैसी बोलते तो उस पर तो कोई भूचाल नहीं आता। वो वो मुसलमानों को एकत्रित होने की बात करते तो कोई भूचाल नहीं आता। अब मैं अगर हिंदुओं को कहूं कि अगर मीट खाते हो तो खाओ, लेकिन अपने धर्म के अनुसार खाओ, झटका खाओ। किसी मुसलमान को आप झटका खाने के लिए कहीं कहिएगा वो खाएंगे? वो नहीं खाते, अच्छी बात है, वो अपने धर्म को मानते हैं। इसीलिए अगर मुसलमान अपने धर्म को मानते हैं तो मैं उन्हीं से सीख लेता हूं और अपने हिंदू भाइयों को कहता हूं कि आप मीट खाते हैं खाएं, लेकिन हलाल मत खाएं। हमारे धर्म में हलाल नहीं, झटका है, झटका को ले।
क्या लग रहा है कि एक तो झटका मीट का दुकान खुल गया और Begusarai में खुलना चाहिए, पूरे बिहार में आपकी खुलेगा?
मेरी तो इच्छा है कि हर छोटे बड़े शहर में हिंदू अपने धर्म के अनुकूल खाने पीने का सामान खरीदे, चाहे वो झटका मीट का दुकान मुसलमान खोले या हिंदू खोले, लेकिन झटका खोले।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।